नमस्कार दोस्तों अपनी पोस्ट में आपका एक बार फिर से स्वागत है बॉलिवुड के दवंग खान सल्मान खान को कौर नहीं जानता और इस उम्र में उनका फिटनेस के प्रतिजजबा देखते ही बनता है आपको बता दें कि कई लोग तो ऐसे हैं जिनोंने जिम जाना ही सल्मान खान को देखने के बाद शुरू किया आपको बता दें कि वह 56-57 वर्ष के हो चुके हैं लेकिन आज भी वह जिम जाना नहीं भूले और वह पून रूप से अपना व्यायाम करते हैं ऐसे मैं सल्मान खान की डाइट क्या है और फिटनेस के लिए वह क्या करते हैं ये आज हम आपको बताएंगे आपको बता दें कि जब वह नॉर्मल वर्काउट करते हैं तो बेंच प्रेस, वेट ट्रेनिंग, ट्रेड मील, सिट अप्स और पुश अप्स करना नहीं बूलते इसके अलावा वह सर्किट ट्रेनिंग का भी इस्तमाल करते हैं लेकिन ऐसा नहीं है कि वह अपने शरीर को आराम नहीं देते आपको बता दें कि सल्मान खान हफते में एक या दो दिन आराम भी करते हैं जिसकी वज़े से उनका शरीर फ्लेक्सिवल रहता है आपको ये बात जानकर हरानी होगी कि सल्मान खान लगातार तीन घंटे तक साइकल चला सकते हैं और उन्होंने MMA यानि कि Mixed Martial Arts की ट्रेनिंग भी ली है खास बात ये है कि वह अपनी डाइट पर ज़्यादा फोकस रखते हैं और वर्काउट में बदलाव करते रहते हैं अब बात करते हैं सल्मान खान के वर्काउट के अलावा उनके डाइट प्लान की आपको बता दें कि सलमान खान इस बात को खुद कनफेस कर चुके हैं कि वह देशी खानों और इतैलियन वेंजन खाना पसंद करते हैं और इन्हें वह भर पेट खाते हैं आपको बता दें कि जब वो सक्ट प्रशिक्षण में रहते हैं तब वह चाइनीज खाना भी पसंद करते हैं लेकिन अपनी कैलोरीज को हमेशा ध्यान में रखते हैं अगर बात करें ब्रेकफास्ट की तो दबंग खान अपने शुरुआती ब्रेकफास्ट में सुबह चार अंडे यानि की चार अंडों का सफेद भाग खाना पसंद करते हैं और कम वसा वाला दूद पीते हैं लंच में वह दोपहर के खाने के दोरान पॉष्टिक और हलका खाना पसंद करते हैं जिसमें वह पांच रोटी ग्रिल सबजियां और सलाद लेना पसंद करते हैं और डिनर के समय वह सिर्फ सूप लेते हैं और इसके साथ ग्रिल चिकन या मचली खाना पसंद करते हैं और इसी के दौरान वह नट्स भी खाना पसंद करते हैं जिसकी वज़े से उनकी प्रोटीन की मातरा बनी रहती है वरकाउट में और डाइट में उनका काफी नियंतरन है जिसकी वज़े से आज की समय में वह पूर्ण रूप से फिट है आपको सलमान खान की फिटनेस से रिलेटेड कोई और सवाल है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें बैल बटन को जरूर दमाएं धन्यवाद